Hello everyone, this side CMA Vipul Shah. Fundamental analysis part two में आप सबका स्वागत है। इसके पहले का जो वीडियो था वो पार्ट वन था एंड उसके पहले टेक्निकल एनालिसिस के दो मैंने वीडियो बनाए। तो अगर आप फर्स्ट टाइम आए तो इसके पहले के जितने भी वीडियोस है वो आप देख लीजिए। एंड अगर आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए एंड नीचे मैंने Angel Broking का लिंक दिया है, उसको क्लिक करके फ्री में DEMAT ACCOUNT ओपन कीजिए, जहाँ पे बहुत सारे बेनिफिट्स आपको मिल रहे हैं। चलिए, सो लास्ट इसमें अपन ने दो पैरामीटर पे काम किया था। अभी ये है फाइनेंशियल हेल्थ। तो फाइनेंशियल हेल्थ में इतने सारे पैरामीटर आपने चेक करने चाहिए। सेल्स ट्रेंड क्या है, कंपनी का सेल्स कितना ग्रो हो रहा है, कौन से प्रोडक्ट में ग्रो हो रहा है, कौन से सेक्टर में ग्रो हो रहा है, ये देखना जरूरी है। उसका अर्निंग पर शेयर कैसे था, अर्निंग पर शेयर अपन ने देखा था कि profit available for share holder upon number of shares. तो जितना ईपीएस हाई रहता है उतना शेयर होल्डर के लिए बेनिफिट रहता है। Then revenue guidance by board of director, board of director का क्या क्या कहना है regarding the revenue of the company, उनके प्रोजेक्शंस क्या है, उनका विजन क्या है, वो कंपनी के बारे में क्या सोचते हैं, डिविडेंड कितने बार उन्होंने अनाउंस किया है एंड कंपनी कितना एक्सपांड करना चाहती है, करेक्ट ना। तो इन सबसे आपको एक आइडिया आता है कि कंपनी फाइनेंशियली कैसे काम करेगी, करेक्ट ना। तो बेसिकली सेल्स ग्रो होना सबसे इंपॉर्टेंट है, है ना। मतलब इन सभी पैरामीटर में सेल्स जब ग्रो होता है तो नेचुरली कंपनी का प्रॉफिट बढ़ता है एंड इन्वेस्टर को किसी न किसी फॉर्म में बेनिफिट होता ही है, करेक्ट ना। सो ये आपने कुछ पीरियड का at least three to five years का आपने अगर चेक किया तो आपको प्रॉपर आइडिया आ जाएगा कि कंपनी का फाइनेंशियल कैसा है। Then जो फोर्थ पैरामीटर है वो industry and sector. Industry sector का मतलब क्या है कि लेट से कोई सॉफ्टवेयर कंपनी है, कोई फार्मास्यूटिकल कंपनी है, कोई एफएमसीजी कंपनी है, कोई ऑटोमोबाइल कंपनी है, तो आपको जो पिछला पॉइंट था फाइनेंशियल, अपन ने उस कंपनी का कंपेयर किया। अभी अपने को सेक्टर एनालिसिस करना है कि ये सेक्टर कितने से ग्रो हो रहा है। For example banking sector example लेता हूँ, जस्ट एग्जांपल, उसका बैंकिंग सेक्टर का पी रेशियो चालीस है, एग्जांपल ले रहा हूँ, एंड इस बैंक का पी रेशियो पच्चीस है, मतलब वहां पे इतना स्कोप है कि और P ratio EPS, sorry not P ratio, EPS और पंद्रह से बढ़ सकता है। तो इंडस्ट्री के, इसलिए इंडस्ट्री के रेशियो निकाले जाते हैं जिसको हम कंपनी के रेशियो से कंपेयर करते हैं। एंड अगर जैसे मैंने कहा कि ईपीएस इंडस्ट्री का हायर है, कंपनी का लोअर साइज पे, इसका मतलब इतना अभी भी कंपनी ग्रो कर सकता है, क्योंकि ओवरऑल इंडस्ट्री का ईपीएस अगर चालीस पे है एंड कंपनी का पच्चीस है तो अभी पंद्रह से इंप्रूव हो सकता है। So this gives a good indication कि आपने इस कंपनी में इन्वेस्ट करना फायदे का है। प्लस इसके साथ आपको उनके कॉम्पिटिटर का भी परफॉर्मेंस चेक करना है। तो if you are buying share of let's say Axis bank, तो आप चेक करो कि एसबीआई का शेयर क्या है, आईसीआईसीआई बैंक, एचडीएफसी, तो ये आप चार पांच शेयर्स भी कंपेयर करना है। तो आप जिस कंपनी में इन्वेस्ट करना चाहते हैं compare with competitor also and industry analysis भी करना है कि इंडस्ट्री ओवरऑल कितने से ग्रो हो रहा है और हम कहाँ पे। ये दोनों चीजें अगर अपने साथ में रखें तो आपको जरूर समझ में आएगा कि कंपनी कैसा परफॉर्म कर रही है।
नेक्स्ट जो फैक्टर है गवर्नमेंट पॉलिसी, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। मैंने आपको एक कुछ दिन पहले दो एग्जाम्पल दिए थे, जिन लोगों का जैसे अभी प्लास्टिक के ऊपर बैन आया है, तो जो लोग प्लास्टिक बनाते थे कैरी बैग्स, अभी सब पेपर बैग में कन्वर्ट हो गया। आप मॉल में जाओ, सब जगह पे जाओ, आपको पेपर्स में मिलता है सब। तो, तो इसको बोलते हैं गवर्नमेंट पॉलिसी। इसको क्या बोलते हैं? गवर्नमेंट पॉलिसी। तो आपको इसके ऊपर ध्यान होना चाहिए। जैसे किसी का सिगरेट का बिजनेस है, अल्कोहल का बिजनेस है, तो कुछ भरोसा नहीं। या फिर आपका बैंकिंग सेक्टर है, आरबीआई ने रेपो रेट बढ़ा दिया, बैंक के शेयर्स धड़ाधड़ गिरते हैं, है ना। ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री के लिए कोई नया नॉर्म लेके आया, उसके शेयर गिर सकते हैं। तो गवर्नमेंट की पॉलिसी चेंज हो सकते हैं, एंड अगर ये चेंज हो गए तो प्रॉब्लम आएगा। जैसे गवर्नमेंट ने अगर रेट कम कर दिया इंटरेस्ट रेट, तो बैंक का शेयर का रेट बढ़ जाता है। तो ये भी आपको देखना जरूरी है। जो नेक्स्ट फैक्टर है वो है जियोपॉलिटिकल सिनेरियो। जियोपॉलिटिकल सिनेरियो मतलब क्या है कि पॉलिटिकल सिचुएशन जो कंट्री में है वो भी इम्पोर्टेंट है, करेक्ट ना। जैसे uh, बीच में देखो पाकिस्तान ने वो कहाँ पे कश्मीर में चालीस लोगों को बॉम्ब ब्लास्ट करके ये किया था, ऐसा कुछ तो हुआ था, मेरे को एग्जैक्ट याद नहीं, बट उसके बाद मोदी जी ने स्ट्रिक्ट एक्शन लिया एंड फिर पाकिस्तान से पूरा इंपोर्ट एक्सपोर्ट रिस्ट्रिक्ट कर दिया, महँगा कर दिया, करेक्ट ना। तो अगर आप उस बिजनेस से रिलेटेड हो, जैसे चाइना है for example, best example, China से अगर आप इंपोर्ट करते हैं तो डेफिनेटली क्या होता है, इंपोर्ट ड्यूटी ज़्यादा लगती है, तो आपका, तो इसको बोलते हैं जियोपॉलिटिकल टेंशन, है ना। तो ये अगर ज़्यादा रहेगा तो डेफिनेटली अगेन प्रॉब्लम आएगा। सो अगर आप चाइना से प्रोडक्ट ले रहे हैं या पाकिस्तान से आप कुछ इंपोर्ट एक्सपोर्ट कर रहे हैं, तो एंड जिनके साथ गवर्नमेंट के दो बड़े दुश्मन हैं, है ना, चाइना एंड पाकिस्तान, जब भी आप न्यूज़ देखते हैं आपको ये दो ही पिक्चर में आते हैं कि इन्होंने ऐसा किया या ऐसा करने वाले हैं, ठीक है। वो प्रूव होता ही नहीं होता, दैट इज डिफरेंट स्टोरी। मैं बस एक एजुकेशन के लिए आपको एग्जाम्पल ले रहा हूँ, ये मेरे पर्सनल व्यूज नहीं है, जस्ट एग्जाम्पल ले रहा हूँ। तो ऐसे केस में हो सकता है कि आपके बिजनेस को उसका इम्पैक्ट हो, है ना। गवर्नमेंट एक्सपोर्ट इंपोर्ट पॉलिसी में चेंज कर देता है तो again it will have impact on your business. तो ये सब आपको देखना जरूरी है, करेक्ट ना। देन वॉर अराइज हो गया, जैसे अभी रशिया में हुआ था, तो अगर इंडिया में वॉर अराइज हो गया तो डेफिनेटली प्रॉब्लम अराइज होगा, बट वॉर इतना जल्दी नहीं होता है, बट स्टिल ये वन ऑफ द फैक्टर है। तो गाइस ये थे फोर मोर पैरामीटर्स। पहले वीडियो में अपन दो देखे, यहाँ पे चार देखे। तो ये चारों पैरामीटर को भी आपको एनालाइज करना है, जिससे आप प्रॉपरली एनालिसिस कर पाएंगे, आप अच्छे से इन्वेस्ट कर पाओगे with confidence, and I hope you will be able to achieve your financial dreams. तो guys thank you so much for watching this video till the end. Bye bye.